हेलो दोस्तों, रेस्टोरेंट में जाके तो हमने shahi paneer कई बार खाई है, तो क्यों ना आज हम shahi paneer घर में ही बनाएं। तो इससे पहले, शुरू करने से पहले, मेरा नाम है Sangeeta and welcome to my YouTube channel cook with Sangeeta. तो आज मैं आपके साथ shahi paneer की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक ग्रीन चिल्ली और आधा इंच अदरक का टुकड़ा। मैंने यहाँ पे छः प्याज लिए हैं और आठ से दस टमाटर लिए हैं। मैंने टमाटर यहाँ छोटे साइज़ के हैं, तो आप अगर बड़े टमाटर ले रहे हैं तो आप इसमें पाँच से छः टमाटर ले सकते हैं। तो अब मैं इन टमाटर्स को चॉप कर लूँगी। खड़े मसाले में मैंने यहाँ पे लिया है दो तेज पत्ता, दो छोटी इलायची और तीन से चार लौंग। मैंने यहाँ पे टमाटर, प्याज, अदरक सबको चॉप कर लिया है। अब मैंने कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैंने एक टेबल स्पून ऑयल लिया है। अब हम ऑयल को गर्म होने देंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा, मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा यूज़ करा है। अब हम जीरे को भूनने देंगे। जैसे जीरा भून गया है, मैंने यहाँ पे खड़े मसाले मिक्स कर दिए हैं। अब हम इन्हें थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। फ्राई होने के बाद मैंने यहाँ पे अदरक, मिर्च और प्याज को डाल दिया। मैंने यहाँ पे अब प्याज डाल दिया है। अब हम प्याज को तब तक भूनेंगे जब तक कि प्याज ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। देखिए, प्याज को भूनने के बाद ही हम यहाँ पे टमाटर को ऐड करेंगे। जब हमारा प्याज अच्छे से भुन जाता है तो ग्रेवी में जो टेस्ट होता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए, प्याज तो भुनने वाला है। अब यहाँ मैंने ग्रेवी को रिच बनाने के लिए यहाँ पे काजू और बादाम यूज़ करे हैं। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे टमाटर को चॉप करके रखा था, मैं टमाटर को ऐड कर दूँगी। तो टमाटर को हम अच्छे से चलाएंगे और फिर उसके बाद जब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए पकाएंगे। अब यहाँ पे टमाटर को सॉफ्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक यूज़ करा है। नमक से जो है टमाटर और प्याज जल्दी से भून जाएंगे। यहाँ पे मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर यूज़ करा था। अब यहाँ मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी ताकि जो ग्रेवी के लिए हमने यहाँ तैयारी कर रखी है वो जल्दी से जल्दी तैयार हो जाए। मैंने यहाँ प्लेट ढक दी है और हम यहाँ पे इंग्रेडिएंट को पकने देंगे। तो देखिए, ऑलमोस्ट जो है ग्रेवी की तैयारी है वो हो चुकी है। देखिए, ग्रेवी तो पक चुकी है। अब इसके बाद मैंने खड़े मसाले निकाल दिए हैं। हमें खड़े मसाले को इसलिए निकालना होता है कि ग्रेवी काली पड़ जाती है खड़े मसालों को अगर हम ग्राइंड कर देते हैं तो। अब यहाँ ग्रेवी ठंडी हो चुकी है। अब मैं मिक्सर में डाल के सारे के सारे इंग्रेडिएंट को पीस लूँगी। तो देखिए, ग्रेवी तैयार हो गई है। अब हम इस ग्रेवी को छान लेंगे।
जब हम ग्रेवी को इस तरह से छान लेते हैं तो जो हमारी ग्रेवी होती है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ टेक्सचर और सॉफ्ट होती है। तो देखिए अब ये जो एक्स्ट्रा पार्ट जो हमने छानने के बाद है वो हम रिमूव कर देंगे। अब हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है। अब हमने कढ़ाई फिर से ली है। अब इसमें मैंने एक टेबलस्पून घी का यूज़ करा हुआ है। इसके बाद जैसे घी गर्म हो जाएगा मैंने यहाँ पे एक चुटकी हींग का यूज़ करा है। अब हींग जैसे भुन गई है, अब हम यहाँ पे ग्रेवी को ऐड कर देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच कश्मीरी देगी मिर्च यूज़ करी है। कश्मीरी देगी मिर्च इसलिए क्योंकि इससे जो कलर है ग्रेवी का वो बहुत ही अच्छा आएगा। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर यूज़ करा है। अब यहाँ मैंने अच्छे से कलछी से सब ग्रेवी को चलाना है। मैंने यहाँ पे एक चम्मच किचन किंग यूज़ करा है। इसके बाद मैंने यहाँ पे तीन चौथाई कप malai का यूज़ करा हुआ है। यहाँ आप चाहो तो क्रीम का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे malai डाली है। malai डालने के बाद हमें ग्रेवी को कंटिन्यूसली चलाना है, अदरवाइज़ जो हमारी ग्रेवी है वो फट जाएगी। तो देखिए जो ग्रेवी है वो ऑलमोस्ट पक चुकी है। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक यूज़ करा। आप नमक को अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने आधा चम्मच चीनी का यूज़ करा हुआ है। रेस्टोरेंट में ज़्यादा चीनी यूज़ करते हैं ताकि ग्रेवी में थोड़ा सा मीठापन जो आता है वो इसी वजह से आता है। मैंने 250 ग्राम पनीर को अलग से चॉप करके रखा था। अब मैंने पनीर को ग्रेवी में डाल दिया है। पनीर डालने के बाद हमें ग्रेवी को ज़्यादा पकाना नहीं होता, अदरवाइज़ जो हमारे पनीर के टुकड़े हैं वो बहुत हार्ड हो जाएंगे। तो हम इस ग्रेवी को अब आगे पाँच से छः मिनट के लिए और पकाएंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला यूज़ करा है। गरम मसाला हम एंड में यूज़ करते हैं जब हमारी जो सब्ज़ी है वो अच्छे से पक जाती है। तो देखिए shahi paneer हमारा रेडी हो चुका है। मैंने यहाँ पे बाद में एक चम्मच कसूरी मेथी को क्रश करके डाला है। कसूरी मेथी से जो है सब्जी का फ्लेवर है बहुत अच्छा एनहांस हो जाता है और बहुत अच्छा अरोमा आता है। तो देखिए shahi paneer अब एकदम रेडी हो चुकी है। मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। Shahi paneer अब सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। तो चलिए अब हम इसे सर्व करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे।
अब हम ऊपर से इसे क्रीम और फ्रेश धनिए की पत्तियों से गार्निश करेंगे। तो देखिए एकदम रेस्टोरेंट जैसी हमारे पास shahi paneer बन के रेडी है। तो आप भी इसे ट्राई करिए और मुझे कमेंट बॉक्स में फीडबैक देना ना भूलें कि आपकी shahi paneer कैसी बनी। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग my video.